हेलो बच्चों, आपका अपने Tutor Talk channel में स्वागत है। आज के वीडियो में हम class 11 physics के चैप्टर gravitation की derivation कर रहे हैं, height of satellite above the earth surface. जैसे इस डायग्राम में ये अर्थ का डायग्राम है जिसका रेडियस है कैपिटल आर, और अर्थ के अराउंड सैटेलाइट मूव कर रहा है जिसका मास है को स्मॉल एम से डिनोट किया गया है, और ये सैटेलाइट अर्थ के अराउंड अपने ऑर्बिट में मूव कर रहा है। और हमने निकालना क्या है इसमें कि इसकी अर्थ के सरफेस से उस सैटेलाइट की हाइट को निकालना है। अर्थ के सरफेस से सैटेलाइट की हाइट को एच से डिनोट किया गया है। इससे पहले वाली वीडियो में हमने टाइम पीरियड ऑफ सैटेलाइट की derivation की थी। ये वाला टॉपिक लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था, time period of satellite. Time period of satellite क्या होता है? The time taken by satellite to go once round the earth, यानी कि सैटेलाइट्स को एक राउंड अपने ऑर्बिट पर अर्थ के अराउंड कवर करने में कितना टाइम लगा, एक चक्कर कंप्लीट करने में कितना टाइम लगा, उसे टाइम पीरियड ऑफ सैटेलाइट कहते हैं। और इस derivation में हमने टाइम पीरियड का ये वाला फॉर्मूला ड्राइव किया था, T equal 2 pi upon r root में r plus h का क्यूब अपॉन जी। तो इसी फॉर्मूले से आपने इसकी derivation को सोल्व करना है। अगर एग्जाम में ये क्वेश्चन आता है कि derivation करें height of satellite above the earth surface, तो आप टाइम पीरियड का जो फॉर्मूला हमने ड्राइव किया था लास्ट वीडियो में, तो यहाँ से स्टार्ट करेंगे कि जो टाइम पीरियड है वह इक्वल होता है 2 पाई और बाहर है अपॉन are और रूट के बीच में है r plus H की क्यूब और अपॉन में स्मॉल जी। इसमें बच्चों जो कैपिटल आर है वो क्या है? अर्थ का रेडियस। स्मॉल जी का मतलब क्या है? एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। और आर प्लस एच का मतलब क्या है? अर्थ के सेंटर से सैटेलाइट तक की टोटल हाइट, यानी कि सरफेस तक पहले आर, फिर सरफेस से ऊपर एच, तो दोनों हाइट मिलाकर आर प्लस एच। ठीक, तो हमने टाइम पीरियड ऑफ सैटेलाइट से फॉर्मूला कन्वर्ट करना है हाइट ऑफ सैटेलाइट। तो हाइट ऑफ सैटेलाइट का फॉर्मूला इससे ड्राइव करेंगे। तो उसके लिए क्या करना होगा, सबसे पहले बच्चों squaring both side, both side square करेंगे, स्क्वेयरिंग बोथ साइड्स। तो यहाँ पर क्या होगा, ये टी का स्क्वायर हो जाएगा लेफ्ट हैंड साइड पे, बीच में इक्वल, फिर 2 पाई का स्क्वायर करें तो क्या आएगा, 4 और पाई का स्क्वायर, और अपॉन में इस आर का भी स्क्वायर होगा, आर स्क्वायर. और जब इस रूट का स्क्वायर करेंगे तो ये रूट और स्क्वायर आपस में कैंसिल हो जाएंगे और वैल्यू रूट हटकर वैल्यू ये वाली आ जाएगी आर प्लस एच क्यूब, जो बीच में जो भी वैल्यू पहले से ही थी, और जी। ठीक, अब नेक्स्ट स्टेप में बच्चों आप क्या करेंगे, जो ये इस वैल्यू को हम कुछ इस तरह से लिख सकते हैं, टी स्क्वायर इक्वल 4 पाई का स्क्वायर आर प्लस एच का क्यूब अपॉन are square जी को हम जी आर स्क्वायर लिख सकते हैं। अब बच्चों ये जो जी आर स्क्वायर है ये हम इधर सेंड कर देंगे टी स्क्वायर की तरफ, तो ये होगा टी स्क्वायर जी आर की स्क्वायर, और जो 4 पाई स्क्वायर है ये अपॉन में आ जाएगा, 4 पाई स्क्वायर अपॉन में। क्या किया हमने, इस ब्रैकेट को यहीं पर रोक कर रखा है, आर प्लस एच क्यूब की ब्रैकेट को यहीं पर, जो डिवाइड में है वो टी के साथ मल्टीप्लाई हो गए और जो इस ब्रैकेट के साथ मल्टीपल में थे वो नीचे, यानी क्रॉस चले गए ये वैल्यू। और इधर क्या बचा, इधर बचेगा आर प्लस एच का होल क्यूब। हमारी derivation कौन सी हो रही है, हाइट की, तो हमने हाइट की वैल्यू निकालनी है, एच की वैल्यू निकालनी है, तो उसके लिए हमें एच को यहाँ पर अकेला करना होगा। तो एच तो पहले ही आर प्लस एच और ब्रैकेट में है तो क्यूब है, तो पहले क्यूब को कैंसिल करेंगे। क्यूब को कैंसिल कैसे करेंगे, इस क्यूब को हमें इधर सेंड करना होगा। अगर पावर को ब्रैकेट के दूसरी तरफ सेंड करते हैं तो वो रेसिप्रोकल हो जाती है, यानी कि 3 का 1/3 पावर बन जाएगी। तो इसको हम कुछ इस तरह से लिखेंगे, टी स्क्वायर जी आर का स्क्वायर अपॉन 4 पाई का स्क्वायर, और ये जो पावर 3 थी इधर आकर हो गई 1/3, और इधर आ गया आर प्लस एच। तो यहाँ से बच्चों ये जो एच की वैल्यू हमने निकालनी है ना, तो आर को भी अगर इधर लेकर आएँ तो आर इधर माइनस का हो जाएगा। अगर आर को मैं इस तरफ ले आऊँ तो कैसे लिखूँगा इसको, तो इसको कुछ इस तरह से लिखा जाएगा कि जो ये वैल्यू है ये तो आगे ही रहेगी, टी स्क्वायर जी आर का स्क्वायर अपॉन 4 पाई का स्क्वायर, और बाहर पावर है 1/3, और ये आर इधर आ गया तो ये माइनस are आ गया, और दूसरी तरफ अकेला एच रह जाएगा। ठीक है, दूसरी तरफ अकेला एच रह जाएगा। कहने का मतलब लेकर तो हम आर को ही इधर आए हैं, तो फुल इक्वेशन को ऐसे घुमा दिया तो हमें दिखने में लग रहा है h equal to T square g r square upon 4 pi square और होल ब्रैकेट की पावर है 1/3 माइनस are. तो यहाँ पर बच्चों फॉर्मूला ड्राइव हो गया height of the given satellite.
Height of the given satellite. तो यहाँ पर बच्चों फॉर्मूला ड्राइव हो चुका है हाइट ऑफ सैटेलाइट का। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.